इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड में कोई अगर यूनिट बैंकों को पैसा नहीं चुका पाती है तो जो उसके देनदार है, क्रेडिटर है, वो आईबीसी के तहत कार्रवाई स्टार्ट कर सकते हैं। आईबीसी दो तरह की कार्रवाई करती है, या तो वो यूनिट को लिक्विडेट कर दे, उसको बंद कर दे, या उस यूनिट को फाइनेंशियली वायबल बनाने के लिए कोई रेजोल्यूशन पारित करे। पिचहत्तर प्रतिशत जो यूनिट आईबीसी में गए वो लिक्विडेट हो गई, स्क्रैप सेल्स हो गई। मात्र 25 प्रतिशत में रेजोल्यूशन चालू किया गया और उन रेजोल्यूशन में भी आपको जान के ताज्जुब होगा कि 2016 से लेके वित्तीय वर्ष 2023 तक रिकवरी मात्र इकतीस पॉइंट आठ प्रतिशत हुई। अर्थात जहां पे इसको वायबल बनाया गया वहां भी अड़सठ प्रतिशत बैंकों को नुकसान, जहां वायबल नहीं बनाया गया, जहां लिक्विडेशन का निर्णय किया गया, वहां रिकवरी है मात्र 5.6 प्रतिशत, अर्थात चौरानवे प्रतिशत बैंकों का नुकसान। और अगर हम इन दोनों को मिला के ओवरऑल देखें तो ओवरऑल रिकवरी हुई है आईबीसी में मात्र 17.6 परसेंट इन लास्ट एट इयर्स। मतलब सबसे बेस्ट चीज क्या हो गई, बैंकों से पैसा लो, डिफॉल्ट करो, डिफॉल्ट करने के बाद अब बैंक जाएगा आईबीसी में, 17.6 प्रतिशत बैंक को वापस दे दो और खत्म, कुछ नहीं, आपका रफा दफा हेयर कट हो गया चौरासी प्रतिशत। जो दूसरी यूनिट आएगी वो 17.6 प्रतिशत में इस यूनिट को खरीद लेगी और बैंकों को और कुछ नहीं लेना। तो क्या इसके लिए आईबीसी बनाया गया था? क्या ऑर्गेनाइज लूट के लिए आईबीसी बनाया गया था कि चौरासी प्रतिशत बैंकों का इस तरह से लॉस हो जाए, हेयर कट हो जाए, उनका जो पैसा है वो डूब जाए? और ये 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 जो डाटा है ये भारत सरकार की का जो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी बोर्ड में जो उन्होंने रिपोर्ट जारी की उसका डेटा है। साथियों, यही नहीं पिक्चर खत्म हुई है, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट आंकड़ा है। जो यूनिट आईबीसी में जाती है वो क्या करती है कि आईबीसी के जाने के बाद अपने जो इंपॉर्टेंट एसेट्स है उसको बेच देती है। जैसे कोई रियल एस्टेट कंपनी है, आईबीसी में गई, उसके पास 50 एकड़ का लैंड था, उसको बेच दिया उस, उन्होंने। इसको हम टेक्निकली बोलते हैं एसेट स्ट्रिपिंग। पिछले आठ सालों में दो लाख पिचासी हजार करोड़ की एसेट स्ट्रिपिंग हुई।
और सरकार ने उस एसेट स्ट्रिपिंग से कितना रिकवरी करी? दो लाख पिचासी हजार करोड़ का मात्र 1.8 परसेंट, दो प्रतिशत भी पूरा नहीं। दो लाख पिचासी हजार करोड़ की एसेट स्ट्रिपिंग हुई जो यूनिट आईबीसी के तहत गई, क्योंकि वो बैंकों को अपना ऋण समय पे नहीं चुका पाई, वो दो लाख पिचासी हजार करोड़ के उन्होंने इंडिविजुअल एसेट मार्केट में बेच दिए जो कि इलीगल थे। उनमें से आईबीसी कितना रिकवर कर पाई? मात्र 1.8 परसेंट, दो प्रतिशत से भी कम। ये क्या ऑर्गेनाइज लूट नहीं है तो क्या है?